नमस्कार दोस्तों दोस्तों जैसा कि आप अमेरिका का दोगला व्यवहार देख सकते हैं, किस तरीके से अमेरिका अपने दोगले व्यवहार पर उतर आया है। उसने रसिया से 43 परसेंट ज़्यादा तेल खरीदा, जो कि रसिया ने अभी कंफर्म किया कि अमेरिका ने 43 परसेंट ज़्यादा तेल खरीदा और रशी, अमेरिका ने इस तेल को खरीदकर बाज़ार में बेचकर दलाली कमा रहा है और रूस यूक्रेन के युद्ध के बीच किस तरीके से अपने फ़ायदे अपने फ़ायदे की सोच रहा है अमेरिका। और अमेरिका इस युद्ध के बीच किस तरीके से तेल तेल को बेचकर, रशिया से तेल को बेचकर, रशिया पर सैंक्शंस लगाकर, रशिया रशिया के करेंसी को कमज़ोर करके उसको स्विफ्ट स्विफ्ट सिस्टम से हटाकर किस तरीके से रशिया के इकोनॉमी को कमज़ोर कर दिया, उसके करेंसी को कमज़ोर कर दिया और उसके बाद उसने किस तरीके से रसिया के तेल को इंपोर्ट कर और 43 परसेंट ज़्यादा तेल इंपोर्ट कर अमेरिका ने किस तरीके से इस तेल को बाज़ार में बेचकर दुगना पैसा कमा रहा है। 43 परसेंट तेल ज़्यादा ख़रीदा है अमेरिका ने रसिया से और उसके साथ साथ अमेरिका ने रशिया से खाद्य पदार्थ के लिए जो उसके बाद खाद्य पदार्थ के लिए जो फर्टिलाइज़र्स होती है, उसको भी अमेरिका ने रसिया से ख़रीदा और इन सब इन सब के ऊपर रशिया ने, इन इन सब के ऊपर अमेरिका ने बैन नहीं लगाया है। अमेरिका ने सिर्फ़ उसके रक्षा उपकरणों पर और उससे दूसरे देशों को अमेरिका कह रहा है कि रसिया से तेल न खरीदे, रसिया से तेल इंपोर्ट न खरीदे। यूरोपियन यूनियन और नाटो देशों पर अमेरिका अपना दबाव बना रहा है और बाकी विश्व पर भी अमेरिका अपना दबाव बना रहा है कि रसिया से कोई भी तेल न खरीदे। और ख़ुद अमेरिका किस किस तरह दोगलापन कर रहा है, उसने खुद रसिया से तेल भी ख़रीदा 43 परसेंट ज़्यादा तेल ख़रीदा और फर्टिलाइज़र्स के जितने सामान होते हैं, खाद्य पदार्थ, खेती करने में जितने फर्टिलाइज़र्स के सामान होते हैं और कितने भी उर, उर्वरक होते हैं, खाद पदार्थ खाद होते हैं, इन सभी खादों को रशिया, अमेरिका ने रशिया से ख़रीदा और उसके बाद उन सभी को इंपोर्ट करके विश्व बाज़ार में भी बेच रहा है और अपनी उपयोग के लिए भी रख रहा है। और दूसरे देशों को दूसरे देशों को दो, दोस्तों RUSSIA से तेल नहीं खरीदने को कह रहा है। और आप देख सकते हैं किस तरीके से अमेरिका ने यूक्रेन को चढ़ाकर, युद्ध में चढ़ाकर उसको आगे बढ़ाकर पीछे से हट गया और बेचारा यूक्रेन भी उसके बातों में आ गया और देख रहे हैं कि यूक्रेन की क्या हालत है। इसलिए दोस्तों, अमेरिका पे विश्वास नहीं किया जा सकता, एक तरह से ये दोगला है। कहा जाता है कि अमेरिका से दुश्मनी उससे दोस्ती से भी बहुत बड़ा घातक होता है। जैसा कहा जाता है कि अमेरिका से यदि आपको दुश्मनी है तो अच्छा है, लेकिन यदि अमेरिका से दोस्ती है तो बहुत ख़राब है। वो इसलिए क्योंकि अमेरिका मित्र होते हुए भी इतना पीठ पर छुरा मारता है जिसकी कोई गिनती नहीं कर सकते हैं। अमेरिका किस तरीके से भारत पर तेल को न खरीदने पर दबाव बना रहा था, भारत पर दबाव बना रहा था, भारत को कह रहा था कि अमे इंडिया किस तरीके से सेकी है, भारत को RUSSIA से तेल नहीं खरीदना चाहिए, लेकिन खुद किस तरीके से 43% ज़्यादा क्वांटिटी में उसने तेल खरीदा RUSSIA से और भारत को और सभी देशों को कह रहा है आप तेल ना खरीदें, खाद्य पदार्थ ना खरीदें और उस पर बैन लगा रहा है। जो भी देश उससे बिजनेस करेगा RUSSIA से उस पर बैन लगा रहा है, लेकिन खुद वो किस तरीके से RUSSIA के साथ बिजनेस कर रहा है, ये दोगले व्यवहार को आप देख सकते हैं दोस्तों। दोस्तों, भारत अपना एक मिडिल स्टैंड, भारत अपना एक बीच वाला स्टैंड रखा है अमेरिका और RUSSIA के बीच। इस इस इसे लेकर अमेरिका किस तरीके से क्रोधित है, क्योंकि वो चाहता है कि कोई भी राष्ट्र हो उसके बा उसकी बात सुने। उसको आदत हो चुकी है कि जो भी वो बोले वो दूसरा उसकी बात सुने। क्यों सुनेगा भाई, तुम्हारा बात क्यों सुनेगा? हमारा हमारा एक अपना इंटरेस्ट है, इंडिया का, इंडियन सिटीजन का एक अपना इंटरेस्ट है, इंडिया एक कंट्री है, उसकी अपनी इंटरेस्ट है RUSSIA के साथ। तुम्हारा RUSSIA का अमेरिका के साथ उसका अपना इंटरेस्ट है। हम अपने इंटरेस्ट को फुलफ़िल करेंगे, उसके बाद ही सोच सकते हैं कि क्या करना है नहीं करना है। मेरा इंटरेस्ट, इंडिया का इंटरेस्ट RUSSIA के साथ है और अमेरिका के साथ भी है, इसलिए हमें बीच का रास्ता चुनना पड़ता है हमेशा।
और भारत हमेशा वही करता है। भारत कभी भी ना ही इस गुट के पक्ष में रहता है, ना ही उस गुट के, ना ही भारत अमेरिका के पक्ष में रहता है, ना ही रसिया के। भारत बीच का रास्ता अख्तियार करता है, भारत बीच का रास्ता अपनाता है और मिडिल मैन की तरह भारत भारत एक बहुत ही बहुत ही अच्छी तरीके से, बहुत ही अच्छी तरीके से रशिया और अमेरिका के बीच अपने संबंध को बनाए हुए हैं। और आप देख सकते हैं दोस्तों कि रशिया के जो विदेश मंत्री आए थे, उन्होंने भारत को ये ऑफ़र भी दिया कि भारत ही वो देश है जो यूक्रेन और रसिया के बीच मध्यस्थता कर सकता है। और भारत ही वो देश है दोस्तों जो देख सकते हैं आप, बीते कुछ दिनों में पूरे विश्व का केंद्र बन चुका है भारत। और भारत में सभी लोग आ रहे हैं और रशिया रशिया भी आया, चाइना भी आया, अमेरिका भी आया, ब्रिटेन, सभी देश भारत पे दबाव बनाना चाह रहे थे कि भारत रशिया का विरोध करे। लेकिन भारत ने अपना एक स्टैंड रखा कि हम हम इस वार को पीस एंड डायलॉग के साथ, भारत का सीधा स्टैंड है कि भारत बातचीत और वार्ता के थ्रू और शांति वार्ता के थ्रू दोनों रशिया और यूक्रेन के बीच शांति स्थापित करे। ये भारत का स्टैंड है, जो कि एक बहुत ही अच्छा स्टैंड है। लेकिन अमेरिका रशिया पे बहुत ही ज़्यादा बैन लगा दिया, स्विफ्ट बैन लगा दिया, इस तरीके से बैन लगा दिया कि रशिया रशिया की पूरी अर्थव्यवस्था ख़त्म हो जाए। लेकिन भारत ने इसी वक्त एक मित्र की तरह, एक सच्चे मित्र की तरह रसिया के साथ उसकी इकोनॉमी को बर्बाद नहीं होने दिया। रशिया की इकोनॉमी को बूस्ट करते हुए भारत ने उसके यहाँ से तेल खरीदा और सभी ज़रूरी सामानें खरीदी। वहाँ दवाइयों की कमी हो रही थी, भारत ने उसे पूरा किया। दोस्तों, किस तरीके से भारत और रसिया की दोस्ती है, भारत को रशिया के साथ मित्रता रखनी पड़ेगी, क्योंकि रशिया ही वो देश है जो भारत को आगे चलकर टेक्नोलॉजी दे सकता है, मिसाइल टेक्नोलॉजी और रक्षा से जुड़े जितने भी टेक्नोलॉजी हैं, स्पेस से जुड़े जितने भी टेक्नोलॉजी हैं, रशिया ही वो देश है जो भारत को दे सकता है। लेकिन अमेरिका कभी भी भारत का साथ नहीं दे सकता। अमेरिका ना ही भारत को टेक्नोलॉजी देना चाहेगा, क्योंकि अमेरिका जानता है यदि हम भारत को टेक्नोलॉजी दे देंगे तो वो हमसे आगे बढ़ जाएगा और यही कारण है कि अमेरिका कभी भी किसी का मित्र नहीं हो सकता। अमेरिका सिर्फ अपने इंटरेस्ट को देखता है और उसमें हमेशा अपना फ़ायदा देखता है। इस युद्ध में भी दोस्तों अमेरिका ने किस तरीके से अपने इंटरेस्ट को देखा, बेनिफिट को देखा और किस तरह से इस युद्ध को पैसा कमाने के लिए उपयोग किया। अभी आप देख सकते हैं दोस्तों कि रसिया का इकोनॉमी गिर चुका है, उसका करेंसी का करेंसी का वैल्यू गिर चुका है और इस युद्ध के बीच कितनी कितनी कायरता से, कितने दोगलेपन से अमेरिका ने रसिया के ऑयल को ख़रीदा और उसे विश्व बाज़ार में बेचा। सोचिए इस युद्ध को किस तरीके से वो अपने बेनिफिट के लिए यूज़ कर रहा है, पैसा कमाने के लिए यूज़ कर रहा है, जबकि जबकि उसका, जबकि जिस तरीके से वो विश्व में खड़ा है, पूरे विश्व को लीड कर रहा है, तो उसकी ज़िम्मेदारी ये होनी चाहिए थी कि किस तरीके से इस युद्ध को शांतिपूर्वक समझाया, शांतिपूर्वक इस युद्ध को रोका जा सके। इसके उलट रसिया ने, इसके उलट अमेरिका ने ये कहा कि मैं यूक्रेन को नाटो में शामिल करूँगा और ये कह कह कर रसिया को भड़का कर युद्ध में रसिया और यूक्रेन दोनों को भड़का कर और यूक्रेन को चढ़ा दिया और यूक्रेन बेचारा अमेरिका के, अब यूक्रेन समझा कि नाटो आएगा उसे बचाने, लेकिन नाटो का कोई भी कंट्री वहाँ नहीं गया, ना ही रसिया अपनी एक सेना तक भेजी। रसिया ने अपनी एक सेना तक नहीं भेजा यूक्रेन में और अमेरिका ने अपनी एक सेना तक नहीं भेजा यूक्रेन में और उसने यूक्रेन को चढ़ा बढ़ा कर और युद्ध में झोंक दिया और यूक्रेन भी अमेरिका के बातों में आ गया और युद्ध में चला गया। और आप देख सकते हैं परिणाम किस तरीके से यूक्रेन पूरा तहस नहस हो चुका है। इस पूरे युद्ध का दोषी अमेरिका है, क्योंकि अमेरिका जिस तरीके से दोगलेपन दोगलेपन वाला काम कर रहा है पूरे विश्व में, उसे विश्व में शांति स्थापित करनी चाहिए थी, लेकिन अमेरिका विश्व में शांति स्थापित करने के बजाय अशांति फैला रहा है। वो वो हर जगह युद्ध छेड़ने पर मजबूर कर रहा है, क्योंकि वो बार बार रशिया को उकसा रहा है। धन्यवाद दोस्तों। दोस्तों आप विचार कीजिए कैसा व्यवहार है रसिया का। धन्यवाद दोस्तों, thank you.